हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके चैनल टीटी प्लेइंग इलेवन में। तो आज हम बात करने वाले हैं K S V versus S C E के बारे में। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये मैच केल ग्राउंड स्टेडियम में होगा जो केल जर्मनी में है। इसकी पिच न्यूट्रल रहती है और इस पिच का एवरेज स्कोर अस्सी से स्कोर के बीच में ही रहता है। आप रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं। और इस सीरीज़ का नाम एशियस है, यूरोपियन क्रिकेट सीरीज़। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बता दूं, जीएल और एसएल इन दोनों के लिए टीम आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, लिंक इन डिस्क्रिप्शन, जाइए ज्वाइन कीजिए। लेकिन दोस्तों मेरा कहना है कि आपको ऐसे मैचों में ज़्यादा से ज़्यादा बॉलरों को चूज़ करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर बॉलरों को दो या से तीन विकेट भी मिल जाती है तो आपको अच्छे खासे पॉइंट मिल जाते हैं दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, आज हमने बहुत अच्छी अचीवमेंट हासिल की है, क्योंकि आज होने वाले मैच में ग्यारह ड्रीम प्लेयर में से दस ड्रीम प्लेयर हमारी टीम से थे दोस्तों। तो मेरा मानना है दोस्तों, मैं आपको आगे अच्छी अच्छी टीमें देता रहूँगा। जाइए टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। तो दोस्तों C S C E playing eleven के बारे में बात कर ली जाए दोस्तों, तो इन्होंने अभी तक छः मैच खेले हैं, जिनमें चार में जीत हासिल कर दो लॉस का सामना करना पड़ा। अब बात कर ली जाए प्लेइंग इलेवन के बारे में, इनके पहले ओपनर प्लेयर साहिल दरवेश के बारे में आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा इनका दोस्तों, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड मैच में इन्हें बैटिंग और बॉलिंग का मौका दिया गया, जिसमें केवल सेकंड मैच में एक विकेट निकाल पाए हैं और बाकी दोनों स्टार्टिंग के थ्री मैचों में केवल जीरो पर आउट हो गए। फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ मैच में केवल खाता ही खोला है दोस्तों। तो मेरा मानना है दोस्तों कल इन्हें टीम से ड्रॉप किया जाएगा। अब दोस्तों बात कर लें नेक्स्ट प्लेयर दाऊद खान आयरूबी के बारे में, अपने टीम के स्टार प्लेयर है दोस्तों। आज के मैच में काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस रहा दोस्तों इनका, क्योंकि हर मैच में इनका बल्ला या बॉलिंग जरूर चलती है, क्योंकि आप देख सकते हैं पहले मैच में अट्ठाईस, दूसरे मैच में चार, थर्ड मैच में चार, फोर्थ मैच में सिक्स, फिफ्थ मैच में उन्नीस और सिक्स्थ मैच में तेईस और दो मैच में विकेट भी लिए दोस्तों। आपको एज अ वाइस कैप्टन इनको अपनी टीम में रखना ही रखना चाहिए दोस्तों। अब बात करी जाए नेक्स्ट प्लेयर वाहिदुल्ला अमीनी के बारे में, आप देख सकते हैं फर्स्ट के दोनों मैच में दोनों विकेट निकाली, लेकिन बाद में इन्हें टीम से ड्रॉप कर दिया गया, पता नहीं क्यों, लेकिन काफ़ी अच्छे बॉलर दिख रहे थे ये, पर इन्हें निकाल दिया गया अपनी टीम से। अब बात की जाए इनके धुआंधार प्लेयर बॉलर इसराफिल जजाई के बारे में, आप देख सकते हैं पहले तीन मैचों में बल्लेबाजी से काफ़ी जादू दिखाया इन्होंने, थर्टी, फोर्टी नाइन और ट्वेंटी फाइव, बाद में नहीं चले बल्ले से, लेकिन अच्छे अच्छे विकेट निकाले दोस्तों, काफ़ी अच्छे अच्छे बल्लेबाजों के विकेट निकाले इन्होंने। तो मेरा मानना है दोस्तों आपको इनको अपनी टीम में रखना ही रखना चाहिए। अब बात की जाए नेक्स्ट प्लेयर मोहम्मद खान और इकल के बारे में, आप देख सकते हैं सेकंड मैच में के लिए एक ओवर का मौका दिया गया था, उसके बाद इन्हें मौका ना देकर नेट की टीम से ड्रॉप कर दिया गया, पता नहीं क्यों, लेकिन काफ़ी अच्छे बॉलर दिख रहे थे दोस्तों ये। अब बात करें नेक्स्ट प्लेयर बाबर अतिकुल के बारे में, आप देख सकते हैं इनका भी अच्छा बल्ला नहीं चला है कि इन्हें केवल बैटिंग लाइनअप में तीन डाउन के बाद बुलाया जाता है और एक फिफ्थ मैच में एक ओवर भी दिया गया, जिसमें इन्हें काफ़ी ज़्यादा रन का भुगतना पड़ा, चौदह की इकोनॉमी से इनको ओवर करना पड़ा दोस्तों। अब बात की जाए नेक्स्ट प्लेयर मोहिबुल्ला नाइल के बारे में, इनका भी अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा अपनी टीम के लिए। सेकंड मैच में केवल सोलह नाबाद पर रहे थे, बाकी मैचों में ये जीरो एक पर आउट हो गए और सिक्स्थ मैच में टीम से ड्रॉप कर दिया गया दोस्तों।
अब बात करें नेक्स्ट प्लेयर बिलाल शिनवारी के बारे में। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा बल्ला चलता है दोस्तों इनका। आज के मैच में ये ड्रीम टीम के सबसे ऊपर थे सिक्स्थ मैच में। आप देख सकते हैं थर्टीन, फोर्टी फोर और फोर्टी और एक मैच में एक विकेट भी निकाला दोस्तों इन्होंने। तो मेरा मानना दोस्तों आपको इन्हें अपनी टीम में रखना ही रखना चाहिए। आप बात करें नेक्स्ट प्लेयर अब्दुल वाजिद खान के बारे में। फर्स्ट और सेकंड प्लेयर मैच में इनको इतने मौके नहीं मिले क्योंकि सेकंड मैच में ना ही बैटिंग और ना ही बॉलिंग का मौका दिया गया। लेकिन थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ मैच में तीनों चार की चार मैचों में विकेट निकाली दोस्तों अपनी टीम के लिए। काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया अपनी टीम के लिए दोस्तों। तो मेरा मानना है आपको इनको अपनी टीम में रखना ही रखना चाहिए। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और सब्सक्राइब में हमें मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम आपको अच्छी से अच्छी टीम प्रोवाइड कराएंगे। अब बात नेक्स्ट प्लेयर समीकुल्ला हबीबी के बारे में। इनको फर्स्ट और सेकंड मैच में खिलाया गया, लेकिन इनको मौका नहीं दिया गया बैटिंग और बॉलिंग का, और नेक्स्ट मैचों में इन्हें ड्रॉप कर दिया गया टीम से। नेक्स्ट प्लेयर मोहम्मद मोहसिन मोहम्मद के बारे में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ मैच में इन्हें बैटिंग का मौका दिया गया, लेकिन सिक्स्थ मैच में केवल सोलह रन बना पाए, बाकी मैचों में नहीं चले और कल इन्हें टीम से ड्रॉप किया जाएगा। आप देख सकते हैं। अब बात नेक्स्ट प्लेयर शाबिर अहमद के बारे में। फर्स्ट और सेकंड मैच ड्रॉप थे और उसके बाद भी कुछ अच्छा नहीं कर पाए। आप देख सकते हैं केवल फिफ्थ मैच में एक विकेट निकाला है दोस्तों। तो कल शायद ही अच्छा कर पाए और दो विकेट जरूर निकाले दोस्तों। अब बात नेक्स्ट प्लेयर मोहम्मद कासिफ अब्बासी के बारे में। आप देख सकते हैं फर्स्ट और सेकंड मैच में इन्हें ड्रॉप किया गया। थर्ड मैच में ना ही बैटिंग और ना ही बॉलिंग का मौका मिला। फोर्थ मैच जीरो पर आउट हो गए। फिफ्थ मैच में ड्रॉप कर दिया और सिक्स्थ मैच में केवल आठ रन पर बनाकर आउट हो गए दोस्तों। अब बात की जाए दोस्तों इनके next bowler star bowler Devrana के बारे में। इन्हें फर्स्ट और सेकंड मैच मैच में ड्रॉप किया गया अपनी टीम से, और लेकिन अगले ही मैचों में इन्होंने विकेट लिया दोस्तों, एक एक दो दो, और कल के मैचों में एक मैच में तीन विकेट लेंगे ही लेंगे दोस्तों। आपको एज अ वाइस कैप्टन अपनी एक टीम में रखना ही रखना है दोस्तों इनको। आपको लास्ट में DREAM 11 पर टीम बना के दिखा दूंगा दोस्तों। अब बात करें दोस्तों हमजा मोहम्मद के बारे में। पहले चार मैचों में इन्हें ड्रॉप कर दिया गया दोस्तों अपनी टीम से, लेकिन फिफ्थ और सिक्स्थ मैच में इन्हें टीम में खिलाया गया, लेकिन कुछ अच्छा नहीं कर पाए। केवल लास्ट ओवर में, सॉरी लास्ट मैच में केवल इन्हें एक बॉल फेंकने का मौका दिया गया, जिन पर भी अच्छे रन खा गए। तो इसके हिसाब से छत्तीस की इकोनॉमी रही दोस्तों इनकी, काफ़ी ख़राब इकोनॉमी रही दोस्तों इनको। अब बात की जाए दोस्तों KSV प्लेइंग 11 के बारे में, लेकिन उससे दोस्त पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपको अपनी टीम में ज़्यादा से ज़्यादा बॉलरों को ही रखना है दोस्तों। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। अब बात आई KSV प्लेइंग 11 के बारे में। आप देख सकते हैं इन्होंने अभी तक चार मैच खेले हैं और चार के चार मैच अभी तक वोन किए हैं। काफ़ी धुआंधार प्लेयर इनके मुसद्दिक अहमद, आपको आगे पता चलेगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इनके प्लेइंग इलेवन के बारे में। सोहेबत अजाम खान आप ओपनर है ये। सेकंड और फोर्थ मैच में काफ़ी कमाल की बल्लेबाजी की इन्होंने, आप देख सकते हैं सिक्सटी फोर और थर्टी टू, काफ़ी खतरनाक बल्लेबाजी दिखाई इन्होंने अपने, और इन ओवर भी दिए लेकिन इन्हें विकेट हासिल नहीं हुई। शायद कल के मैच में ये एक से दो विकेट लेंगे ही लेंगे दोस्तों। अब बात करें दोस्तों नेक्स्ट प्लेयर मुसद्दिक अहमद के बारे में।
देख सकते हैं दोस्तों, हर मैच में, हर मैच में अच्छा प्रदर्शन किया है दोस्तों इन्होंने अपनी टीम के लिए। आप देख सकते हैं फ़र्स्ट सेकंड थर्ड में इनका बल्ला नहीं चला तो इनकी बॉलिंग चली दोस्तों, हर मैच में विकेट ली। और फोर्थ मैच में इन्हें बॉलिंग का मौका मौका ना देकर केवल बैटिंग दी गई और इन्होंने ठोक दिया शतक। वन वन फाइव आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी बैटिंग है दोस्तों। इनकी बैटिंग देखते हो आप इनके दीवाने हो जाते। केवल थर्टी थ्री बॉल में इन्होंने वन वन फाइव रन बना डाले दोस्तों। तो मेरा मानना है कल भी आप ये अच्छा रन स्कोर करेंगे। अब बात करें दोस्तों नेक्स्ट प्लेयर मोहम्मद शमीकुल्ला के बारे में। ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर दोस्तों। आपके अपने फ़र्स्ट मैच में केवल केवल नहीं सॉरी ड्रीम टीम ड्रीम टीम में फ़र्स्ट फ़र्स्ट पोजीशन पर थे दोस्तों, क्योंकि इन्होंने 78 की ताबड़तोड़ पारी खेल एक विकेट हासिल की, सेकंड मैच में एक विकेट हासिल की दोस्तों। तो मेरा मानना है आपको अपनी टीम में इनको रखना ही रखना चाहिए। अब दोस्तों बात करें नेक्स्ट प्लेयर दिलराज सिंह के बारे में। फ़र्स्ट मैच में फेल हो गए दोस्तों, सेकंड मैच में ड्रॉप कर दिया गया, लेकिन थर्ड और फोर्थ मैच में नबाद इकतीस और चालीस रन बनाकर अपनी टीम का हौसला ज़ाहिर किया दोस्तों। काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं दोस्तों दिलराज सिंह। अब बात करें दोस्तों नेक्स्ट प्लेयर सुलेमान कक्कर के बारे में। फ़र्स्ट और सेकंड मैच में इन्हें खिलाया गया, थर्ड और फोर्थ मैच में ड्रॉप कर दिया गया, लेकिन सेकंड मैच में नौ रन बनाए थे इन्होंने दोस्तों। अब बात करें नेक्स्ट प्लेयर आशीष शर्मा के बारे में। फ़र्स्ट सेकंड थर्ड मैच में नहीं चले, लेकिन फोर्थ मैच में इनके हाथ में गेंद दी गई और इन्हें गेंद का जादू दिखाया और दो ओवर में दो विकेट ले ली दोस्तों। आप देख सकते हैं दो ओवर दो विकेट और बारह रन किया खामजा भुगतना पड़ा इनका, लेकिन अच्छी बात ही है कि इन्हें दो विकेट मिली दोस्तों। दो विकेट का मतलब दोस्तों पचास पॉइंट और आपकी वॉइस कैप्टन तो सेवेंटी फाइव पॉइंट। काफ़ी अच्छी बॉलिंग दिखाई दोस्तों इन्होंने। अब बात है दोस्तों नेक्स्ट प्लेयर सैयद साजद साजद के बारे में। आप देख सकते हैं इन्हें ज़्यादा मौके नहीं दिए गए। फर्स्ट मैच में ही इन्हें एक ओवर में ओवर दिया जिसमें इन्होंने एटीन रन का खामियाजा भुगतना पड़ा और बाद में इन्हें ना ही बैटिंग और ना ही बॉलिंग के लिए बुलाया गया दोस्तों। अब बात है दोस्तों नेक्स्ट प्लेयर मालित हर्थ के बारे में। आप देख सकते हैं इन्होंने फ़र्स्ट मैच में ज़ीरो पर नाबाद और सेकंड मैच में आठ रन बनाए और थर्ड और फोर्थ मैच में ड्रॉप कर दिया गया दोस्तों। काफ़ी अच्छी टीम है दोस्तों, क्योंकि अभी तक चार में से चार जीत दर्ज किया दोस्तों इन्होंने और कल के दो मैचों में एक जीत तो पक्की निकालेंगे, हो सकता है दो मैच भी निकाल सकते हैं दोस्तों। अब नेक्स्ट प्लेयर शफीकुल्ला अहमद जाई के बारे में बात की जाए दोस्तों। फर्स्ट और सेकंड मैच में बल्ला नहीं चला दोस्तों और सेकंड फोर्थ और थर्ड मैच में भी ये अच्छा ओवर निकाल गए दोस्तों, क्योंकि आप देख सकते हैं दोनों मैचों में सिर्फ छः की इकोनॉमी रही और दस दस ओवर के मैच में छः की इकोनॉमी कुछ ज़्यादा नहीं होती है दोस्तों। आप अच्छी बॉलिंग कह सकते हैं। अब बात करें दोस्तों इनके स्टार बॉलर विक्टर के बारे में। आप देख सकते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड इन तीनों मैचों में विकेट निकाली दोस्तों। काफ़ी रन का खामियाजा भुगतना पड़ा, लेकिन अच्छी बात है कि दोस्तों ने इन्हें चार मैचों में पाँच विकेट मिल चुके हैं दोस्तों। कल भी ये दो से तीन विकेट निकाल सकते हैं। तो मेरा मानना है कि आपको इनको अपनी टीम में रखना चाहिए दोस्तों। अब बात करें दोस्तों नेक्स्ट प्लेयर अभी सोनी के बारे में। ये भी अपनी टीम के स्टार बॉलर है, क्योंकि जिन मैच में इन्हें खिलाया गया है उसी मैच में इन्होंने विकेट निकाला है। फर्स्ट मैच में इन्हें ड्रॉप किया गया था, सेकंड थर्ड और फोर्थ मैच में अपनी टीम के लिए पाँच विकेट निकाली दोस्तों। सेकंड मैच में दो विकेट, थर्ड मैच में दो विकेट, फोर्थ मैच में एक विकेट दोस्तों। तो मेरा मानना है कल भी आपको अपनी टीम में रखना ही रखना चाहिए दोस्तों। आपको टीम मिल जाएगी दोस्तों जीएल और एसएल के लिए। मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाइए, ज्वाइन कीजिए। अब दोस्तों बात कर ली जाए असद अहमद खान के बारे में। आप देख सकते हैं फ़र्स्ट और सेकंड मैच में इन्हें ड्रॉप किया गया, लेकिन थर्ड मैच में इन्हें ना ही बैटिंग और ना ही बॉलिंग का मौका दिया गया। लेकिन फोर्थ मैच में दोस्तों इनके हाथ में गेंद थमाई गई और आप देख सकते हैं एक ओवर में ही दो विकेट निकाल डाले दोस्तों। अगर इनके दो ओवर दिए जाते तो तीन विकेट भी ले सकते थे दोस्तों। अब बात करें दोस्तों इनके नेक्स्ट प्लेयर आदित्य दत्ता के बारे में। आप देख सकते हैं फ़र्स्ट और सेकंड मैच में इन्हें टीम से ड्रॉप किया गया और थर्ड और फोर्थ मैच में बैटिंग और ना ही बॉलिंग दी गई दोस्तों। अब दोस्तों हम DREAM 11 पर चलते हैं अपनी टीम बनाने के लिए। तो दोस्तों अब आपको बताने वाला हूँ DREAM 11 टीम के बारे में। मैं आपको बताऊंगा आपको कौन सा विकेट कीपर, कौन से बैट्समैन, कौन से ऑलराउंडर और कौन से बॉलर लेने हैं। तो दोस्तों बात की जाए विकेट कीपर की, खान अरूबी आज के लास्ट मैच में स्टार प्लेयर थे सबसे ऊपर, तो एज अ विकेट कीपर को खान को ही लेना है। बैट्समैन में आपको आशीष शर्मा, मोहम्मद खान और एकल और अजाम खान को लेना है। ऑलराउंडर में आपको दोस्तों आयरूबी, सिनवारी सिनवारी और दोस्तों मोहम्मद अहमद को लेना है दोस्तों, और आपको सामिकुल्ला को लेना है। और आपको बॉलरों में दोस्तों सिनवारी, अवी सोनी और दोस्तों आपको बॉलर वाजिद खान को लेना है दोस्तों। अब बात की जाए दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन की, आपको कैप्टन आयरूबी को चुनना है और वाइस कैप्टन सामिकुल्ला को चुनना है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ सब कुछ, एक छोटे से छोटा पॉइंट और बड़े से बड़ा पॉइंट। आपको दोस्तों टीम जीएल और एसएल के लिए टेलीग्राम पर मिल जाएगी। और उससे पहले दोस्तों आप चैनल को लाइक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपके एक और एक लाइक और सब्सक्राइब को देखकर मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है और उसके लिए मैं आपको अच्छी से अच्छी टीम प्रोवाइड कराता हूं दोस्तों। जितने लाइक और सब्सक्राइब होते हैं दोस्तों उतनी अच्छी टीम बनती है दोस्तों, क्योंकि आज की मैच में 11 में से 10 प्लेयर हमारी ड्रीम टीम से थे दोस्तों। आप चेक कर सकते हैं टीम नंबर 6 आज जो मैंने डाली थी दोस्तों। Thank you for watching दोस्तों।